Hello students, कैसे हैं आप सब लोग? Hope कि आप अपनी summer vacation को अच्छे से इंच्ज़ाई कर रहे होंगे और आप अपनी knowledge को भी दोरान expand कर रहे होंगे जो आपको summer vacation का homework मिला है उसको भी आप रूची लेकर कर रहे होंगे तो इसी कड़ी में मैं आपको बताऊंगी कि हम किस परकार से हमारे summer vacation homework को थोड़ा interesting बना के कर सकते हैं इसके लिए मैंने जो टोपिक लिया है वह है रेशम कीट का जिवन चक्र जो की कक्षा साथ विज्ञान के lesson 3 का एक topic है lesson है तंतू से वस्तर तक उसमें रेशम कीट का जिवन चकर आता है जो कि आपने पढ़ा होगा रेशम कीट से हम रेशम प्राप्त करते हैं और आपको पता है कि रेशम एक प्राकृतिक तंतू है और ये बहुत ही सुन्दर तंतू है महंगा भी है और इससे बने हुए वस्तर काफी महंगे मिलते हैं और बहुत ही सुन्दर भी होते हैं रेशम की खोज के लिए सबसे जादा जो श्री है वो चीन को दिया जाता है सम्माना जाता है कि रेशम की खोज सबसे पहले चीन में ही हुई थी और उसके पश्चात चीन से फिर ये दुनिया भर के अलग-लग देशों में रेशम की जो जानकारी है वो पहले तो हम रेशम क किट के जीवन चकर को किस प्रकार इंट्रस्टिंग बना कर सेख सकते हैं देखिए मैंने कले का यूज करके यहां पर रेशम कीट का जीवन चकर दिखाया है देखिए हमने कले से मादा रेशम कीट बनाया है मादा रेशम कीट अंडे देती है और अंडो में से कुछ दिनों के बाद कैटरपिलर निकलता है जो की दिखने में बिल्कुल जो कपास की सुन्डी होती है उसके जैसा हमें दिखाई देता है आपने देखी होगी हम सभी क्रिशी प्रिवारों से आने वाले बच्चे हैं और हमें पता है कि कपास के अंदर एक विशेश प्रकार का खेडा लग जाता है जिसे हम सुंडी बोलते हैं वो बिल्कुल जो caterpillar होता है वो बिल्कुल वैसा ही होता है और आपने देखा होगा कि जो सुंडी होती है वो भी जो पोधों के पत्ते खाती है तो caterpillar जो रेशिम कीट का caterpillar होता है जो कि अंडो में से बाहर निकलता है वो भी अंडो से बाहर आने के बाद लगातार शेहतूत क पतियां खाता है दिन रात बिना रुके 15 से 20 दिन तक ये शेहतूत की पतियां खाता है और उसके पश्चाथ फिर ये एक दम से खाना बंद कर देता है और फिर ये अपने सिर को आठ की इस तरह से आठ की आकरिते में ऐसे हिराता है अपने मूँ से एक चिपचिपा पदार निखालता है जो बाहर आकर रेशे में बदल जाता है और इस रेशे को ये अपने मूँ को इस तरह आठ की दिशा में गुमाते हुए इस रेशे को अपने पूरे शिरिद के चारों तरफ ले पेटता चला ज प्यूपा के अंदर अपने आपको विक्सित करता है और उसके पश्चात यह प्यूपा को फाड़ के प्यूपा में से बहार आ जाता है रेशम केट के रोप में इस प्रकार रेशम केट अपना जीवन चक्र पूरा करता है हम रेशम कीट के जीवन की कोन सी अवस्था में इससे रेशम प्राप्त करते हैं तो बहा अवस्था है प्यूपा अगर प्यूपा को तोड़ कर रेशम कीट बाहर आ गया तो फिर हमारे काम का कुछ नहीं रहेगा यह जो बाहर का खोल है यह हमारे काम का नहीं रहेगा रेशम के सारे धागे तूट जाएंगे और फिर उससे हम रेशम प्राप नहीं कर पाएंगे इसके लिए हमें क्या चाहिए कि रेशम केट के प्यूपा से बाहर निकलने से पहले ही हम इन प्यूपा को गर्म पानी में डालके उबालते हैं जिससे इनके अंदर के रेशम केट जो हो मर जाते हैं लेकिन जो बाहर का प्यूपा है जो रेशम के तंतूं से बना है वो प्यूपा गर्म पानी में डालने से उसके जो तंतू है वो अलग-अलग हो जाते हैं और उनको फिर लपेट लिया जाता है और फिर बाद में उनको उनकी बुनाई करके उनको धागों में बदल लिया जाता है और फिर उनसे रेशम के वस्तर बनाए जाते हैं तो इस प्रकार से रेश्यम कीट का जीवन चकर हम कले की सायता से देखे कितने रंग बिरंगे और मनोरणजक तरीके से हम खेल खेल में ही कुछ विज्ञान सिख सकते हैं आप भी इसे घर पर ट्राई करना और मजे मजे में अपना समर होलिडे होम वरक करना थैंक यू